अगर वन आर के चप्टर को खतम करने में 4-5 आज लग जाते हो अगर आपको बढ़ाई की स्पीड इंक्रीज करनी है तो इस वीडियो को जरा भी मिस मत करना और इस वीडियो को एंड देख जरूर देखे उसके पहले अगर आप नए हो हमारी चैनल पे तो स्टड़ी बड़ी क्लब को सब्सक्राइब जरूर करे यहाँ पे हमने दोसों से भी ज्यादा स्टड़ी टिप्स और ट्रिक्स के वीडियो अपलोड किये हुए है जो आपको शूरली हेल्फुल होंगे So आज की यूनिक टेक्निक का नाम है ओडरिंग टेक्निक ओडरिंग टेक्निक? अब ये क्या है भाई? दोस्तों जब पढ़ाई में मन ना लगे जब 10 मिनिट का टॉपिक 50 मिनिट ले ले तब आपको इस ओडरिंग टेक्निक का यूस करना है इसमें simply आपको कुछ समय समय पे अपने आपको order करते रहना है जिससे आपका mind always आपके काबू में रहे किसी विचारों में नाख हो जाए और आप जो चाहो उसे पूरा कर सको timely ये टेक्निक वैसे तो बहुत simple है पर कुछ facts आपको और जानने बहुत जरूरी है ताकि आप इसका best utilize कर सके या मैं तीन चीज़े बताऊंगा जिसका आपको order देते समय बहुत द्यार रखना है उसमें से जो चीज मैं last में बताने वाला हूँ उसे तो कभी मत बूरना उसे गजब की speed बढ़ेगी समसे पहली बात past को बूल के order positive way में दे ऐसा नहीं है कि आप बोलते रहो यार कितना time waste हो गया अब क्या पढ़ूंगा चलो अब जल्दी जल्दी 20 minute में इस chapter को खतम करता हूँ और कोई option भी नहीं है मेरे पास पर आपको उसकी जगह कुछ ऐसे बोलना है जो हुआ सो हुआ पर अब ये last 20 minute देनी है इस chapter को कुछ भी हो जाए मैं खतम करके रहूँगा आईनों मैं कर लूँगा और बहुत अच्छी तरीके से करूँगा सो ऐसे बोलने से आपका पढ़ाई का पूरा attitude change हो जाएगा दूसरी बात आपको ध्यार रखनी है कि आपको order के बाद के benefits को highlight करना है इस week का target खतम हो गया तो मुझे एक movie देखने जाना है जल्दी से आज के target के लिए इस chapter को अच्छे से खतम कर देता हूँ ऐसे आप अपने आपको उस chapter को time पे खतम करने के फायदे दिखाओ ये हमारा human nature है कि हम तब तक कोई काम नहीं करते जब तक उसका कोई वजूद नहीं होता कोई reason नहीं होता कोई benefits नहीं होते rank लाना है या top करना है वो reasons है पर इतना गिसा बिटा हो चुका है कि मुझे पता है आप पे वर्ट नहीं करेगा so अब ऐसे आपको जो अच्छा लगता है उसकी लालत दे अब लास्ट चीज जो बहुत important है अगर उपर की दो चीज़े follow कर ली पर ये थर्ड चीज भूल गए तो भी उतना result नहीं मिलेगा थर्ड चीज actually आपके question का answer है कितने time के काम के लिए order देना है 1 hour, 2 hours, 5 hours और 10 hours दोसर इस technique का अगर best result चाहिए तो हो सके उतने ज्यादा order दो अपने आपको यानि कि 2 order के बीच में जितना हो सके उतना कम gap रखो for example एक chapter में 10 questions है आपने आपने आपसे order किया कि मुझे 1 hour में इस chapter को खतम करना है तो ये थोड़ा long हो जाएगा So 10 questions के हिसाब से आप decide कर लो कि 10 minute extra रखके एक question को 5 minute देनी है So हर question के सुरुआत में आपको अपने आपको order देना है कि मुझे 5 minute में इस question को खतम करना है और इतनी minute में मुझे next question उठाना है इससे आपके mind को time ही नहीं मिलेगा कहीं और भटकने का और 100% efficiency and speed के साथ आपकी पढ़ाई होगी अगर मेरी ये छोटी सी कोसित आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज मुझे जुडने के लिए Study Buddy Club को सब्सक्राइब करे इस वीडियो को like करके मेरा होसला बढ़ा है Thank you so much for watching this video Jain